Welcome my YouTube channel byasnarayan mishra। आज हम डिस्कस कर रहे हैं boundary condition for magnetic field intensity. इसके लिए हम मैक्सवेल का फोर्थ इक्वेशन यूज करते हैं। मैक्सवेल का फोर्थ इक्वेशन होता है curl H equal to J plus del D upon del T. यहाँ पे जे जो है करंट डेंसिटी है और डी जो है डिस्प्लेस, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है। ये डायग्राम में दिखाया गया है मीडियम वन मीडियम टू, इन दोनों के बीच में एक रेक्टेंगुलर लूप है A B C D. A से बी डायरेक्शन है, बी से सी डायरेक्शन है, सी से डी डायरेक्शन है। तो इस तरह से जो रेक्टेंगुलर लूप है इसकी हाइट है एच। अब हम rectangular loop A B C D के ओवर इसका सरफेस इंटीग्रल लेंगे तो इस तरह से ये हो जाएगा आपका सरफेस इंटीग्रल लेने पर surface integration curl H N, N जो है डायरेक्शन है, परपेंडिकुलर डायरेक्शन है डी एस, और J plus del D upon del T, N जो है डायरेक्शन है, डी एस एरिया है। अब स्टोक्स थ्योरम के अकॉर्डिंग जो कर्ल है उसको लाइन इंटीग्रेशन में, सरफेस इंटीग्रल को लाइन इंटीग्रेशन में स्टोक्स थ्योरम के थ्रू हम चेंज करेंगे तो कर्ल एच जो है ये लाइन इंटीग्रेशन में बन जाएगा, जो कि rectangular loop A B C D के अकॉर्डिंग हो जाएगा H dot D L equal to J plus del D upon del T N D S. D S A area है, सरफेस एरिया है और एन उस सरफेस एरिया का डायरेक्शन है। अब जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है, लूप में ए बी के अकॉर्डिंग ले लेंगे एच वन डी एल यहाँ से, और लूप एच टू के अकॉर्डिंग ले लेंगे एच टू डी एल, और पूरे बी सी और डी ए का जो पार्ट है उसमें ले लेंगे एच डी एल। तो ये हो जाएगा surface integration J plus del D upon del T. अब यदि जो रेक्टेंगुलर लूप है उसकी हाइट को H tends to zero limit लगा दिया जाए, तो जो हम लिमिट लगाएंगे तो जो इसका बी सी और डी ए पार्ट है वो लगभग जीरो हो जाएगा, और जो इसका del D upon del T की वैल्यू है एन डी एस, ये भी जीरो हो जाएगा, क्योंकि del D upon del T एक बाउंड सिस्टम होता है, एवरीवेयर बाउंडेड होता है। और रेक्टेंगुलर लूप के साइड बी सी और डी ए के अकॉर्डिंग जो लाइन इंटीग्रल का कंट्रीब्यूशन है वो जीरो होगा।
इसी तरह से limit H tends to zero J dot D S, तो जे जो है करंट डेंसिटी है, डी एस एरिया है, तो एरिया का जो डायरेक्शन होता है वो परपेंडिकुलर होता है, इसलिए करंट डेंसिटी का जो डायरेक्शन है वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हो जाएगा। और यहाँ जो उस लेंथ, रेक्टेंगुलर लूप की जो लेंथ दी हुई है वो एल दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा J S perpendicular, where J S perpendicular is the perpendicular component of surface, surface current density. Current density का ये परपेंडिकुलर कंपोनेंट है। तो चूंकि A B and C D के अकॉर्डिंग जो यहाँ से देख सकते हैं, इसके अकॉर्डिंग जो आपका दिया हुआ है सरफेस इंटीग्रेशन ये जीरो हो जाएगा, तो इसके जीरो होने से सिर्फ ये दोनों पार्ट बचेंगे। तो इस तरह से हो गया H dot D L A B का पार्ट और सी डी का जो कंट्रीब्यूशन है, जो करंट लूप है उसमें ए बी और सी डी का कंट्रीब्यूशन ही यूजफुल होगा और ये इक्वल हो जाएगा perpendicular component of current density. यहाँ से देख सकते हैं जो ये ए बी का दिया हुआ है, ए बी और सी डी, इसका जो पार्ट है वो यहाँ पे रिमेनिंग रहेगा, बाकी का जो पार्ट है वो कैंसिल आउट हो जाएगा। अब चूंकि लाइन इंटीग्रेशन है तो इसमें ये टेंजेंशियल कंपोनेंट है, डायग्राम के अकॉर्डिंग देख तो ये देखिए ये एक टेंजेंशियल कंपोनेंट है, ए बी और सी डी टेंजेंशियल कंपोनेंट है। तो यहाँ पर जो magnetic field intensity है उसका टेंजेंशियल कंपोनेंट होता है, एक होता है मीडियम वन पे और दूसरा होता है मीडियम टू, और इन दोनों का जो डायरेक्शन है वो अपोजिट है। यहाँ पे डायरेक्शन है ए से बी की ओर और यहाँ डायरेक्शन है सी से डी की ओर। तो इसके कारण यहाँ पे H one two tangential component into L और माइनस हो गया क्योंकि डायरेक्शन अपोजिट है, तो minus H two L dot L हो गया और ये J S perpendicular L, L से एल कैंसिल हो गया, तो ये हो गया H one two H one T minus H two T equal to J S perpendicular part. तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो magnetic field intensity का जो टेंजेंशियल कंपोनेंट है, अगर दोनों मीडियम डाइलेक्ट्रिक फॉर्म में है तो इंटरफेस पर वो कंटिन्यूअस नहीं होता और वो करंट डेंसिटी के परपेंडिकुलर कंपोनेंट के इक्वल फॉर्म में चेंज होता है। लेकिन यदि एक मीडियम का कंडक्टिविटी इनफाइनाइट है तो इनफाइनाइट कंडक्टिविटी होने से उसका जो करंट डेंसिटी है वो जीरो हो जाएगा। तो जब करंट डेंसिटी की वैल्यू ये जीरो हो जाएगी तो ये हो जाएगा H one T equal to H two T. इसका मतलब यदि एक मीडियम की कंडक्टिविटी इनफाइनाइट है तो जो टेंजेंशियल कंपोनेंट है मैग्नेटिक फील्ड का, जो टेंजेंशियल कंपोनेंट है magnetic field intensity का, वो कंटिन्यूअस हो जाता है। तो फ्रेंड्स, हमने सर्कल किया। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करें। Thank you very much.